हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है ReviewVerse में। तो आज हम इस वीडियो में Amazon prime की न्यू Web series farzi को एक्सप्लेन करने वाले हैं। सीरीज को फुल एंजॉय करने के लिए आप Amazon prime ऐप पर देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सीरीज शुरू होती है, कुछ लोग शाहिद के कैरेक्टर सनी को पकड़कर उसके दोस्त फिरोज के साथ एक कमरे में बंद कर देते हैं। एक बंदा सनी को नोट दिखाकर पूछता है, ये किसने बनाया? कहानी पास्ट में आती है। सनी एक फेल्ड पेंटर होता है जो बड़े आर्टिस्ट की पेंटिंग की कॉपी बनाकर अपना गुजारा करता है। सनी ने पेंटिंग अपने नाना से सीखी है जो एक क्रांति प्रिंटिंग प्रेस चलाते हैं जिसमें वो क्रांति पत्रिका छापते हैं, जो पत्रिका सालों से रद्दी वालों के अलावा किसी के काम नहीं आ रही है। सनी और फिरोज बचपन के दोस्त हैं और जहां बच्चे बचपन में खेलते थे, ये दोनों गली गली सनी के नाना की क्रांति पत्रिका बेचते थे। दोनों पत्रिका बेचकर नाना की हेल्प करते थे और पैसे बचाकर बड़ा आदमी बनने का सपना देखते थे। दोनों दिन भर प्रेस में रहते थे, जहां सनी ने नाना से पेंटिंग सीखी और फिरोज ने यासिर चाचा से प्रिंटिंग। सनी की गरीबी से शर्मिंदगी के चलते उसकी गर्लफ्रेंड अनन्या उसे अपने फ्रेंड सर्कल से दूर रखती है और उससे सिर्फ पार्किंग जैसी जगह पर मिलती है। सनी न्यू ईयर पर अनन्या को वेलोसिटी क्लब में पार्टी देने की सोचता है, पर उस क्लब की टिकट बहुत महंगी होती है। वहां का मैनेजर उन्हें बेइज्जत करके भगा देता है, जिसके बाद अनन्या सनी के बिना अपने दोस्तों के साथ वेलोसिटी जाती है और बेचारा सनी अपने दोस्तों के साथ बिल्डिंग की छत पर अमीर बनने का सपना देखते हुए न्यू ईयर मनाता है। अगले दिन सनी और फिरोज क्रांति प्रेस जाते हैं, जहां कोई काम नहीं कर रहा होता है। चाचा से पता चलता है वसूली वाले आए थे, जिसके बाद नानू फाइनली अपने सपने क्रांति प्रेस को बंद करने का डिसीजन लेते हैं। अपने नाना की खातिर अगले दिन सनी और फिरोज रतनलाल से कर्जा चुकाने के लिए थोड़ा और टाइम मांगने जाते हैं। नाना से पुरानी दोस्ती के चलते रतनलाल का बेटा उन्हें एक महीने की मोहलत और दे देता है। सनी अपने नाना को आखिरी एडिटोरियल छापता देख इमोशनल हो जाता है। सनी और फिरोज की सारी सेविंग्स मिलाकर भी प्रेस का दरवाजा बचाने लायक नहीं थी। फिरोज अनीस से मिलता है जो उनकी हेल्प के लिए उसे फर्जी धंधे के किंग स्केच मांझा से मिलाता है, जो किसी भी नई चीज की कॉपी बनाकर मार्केट में बेचता है। फिरोज सनी को मांझा के साथ काम करने को मनाता है, तभी सनी को नकली नोट छापने का आइडिया आता है, जिसके बाद सनी फिरोज के साथ अपना सारा टैलेंट लगाकर नकली नोट बनाना शुरू कर देता है। नकली नोट बनने के बाद दोनों उसे एक शराब के ठेके पर चलाने जाते हैं, लेकिन शॉपकीपर नकली नोट पहचानकर उन दोनों के पीछे आदमी लेकर भागने लगता है। किसी तरह दोनों उन लोगों से अपनी जान बचाते हैं, जिसके बाद माइकल वेडा नाम का ऑफिसर अपनी टीम के साथ नकली नोट बनाने वाले मास्टरमाइंड मंसूर को नकली नोटों के साथ धर दबोचता है। माइकल मंसूर को अरेस्ट करके ले जाने वाला होता है, तभी मंसूर के आदमी उन पर हमला कर देते हैं और मंसूर उसकी टीम के एक बंदे को मारकर भाग जाता है। सनी डिकोड कर लेता है कि उनके नोट का कागज पतला है, जिसके बाद वो जुगाड़ करके नोट के लिए परफेक्ट कागज ढूंढते हैं और फिर से नोट छापने लगते हैं। सनी और फिरोज फिर से उस शराब के ठेके पर जाते हैं और इस बार वो नोट चल जाता है। कहानी प्रेजेंट में आती है और हम देखते हैं जिसने उन्हें पकड़ा है वो मंसूर है। सनी मंसूर से कन्फेस करता है ये नोट उसने छापा है, जिसके बाद मंसूर फिरोज को मारने का ऑर्डर देकर चला जाता है। मंसूर का बंदा सनी के सामने फिरोज पर गोली चला देता है। फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि सनी का बाप हमेशा नए बिजनेस में फेल होने के बाद दूसरे शहरों में भागता रहता था और एक दिन वो सनी को ट्रेन में छोड़ के भाग जाता है।
सनी उसके इंतजार में प्लेटफॉर्म पर ड्राइंग बनाता है, जहां उसकी मुलाकात फिरोज से होती है और एक दिन उसका नाना उसे ढूंढ लेता है और सनी और फिरोज दोनों को अपने साथ ले जाता है। आगे हम देखते हैं फिरोज गोली से बच जाता है। मेघा पॉलिटिशियंस को नई स्कैनिंग मशीन दिखाती है। पवन गहलोत उसे सीरियस नहीं लेता है। माइकल गहलोत से मंसूर को पकड़ने के लिए हेल्प मांगता है, लेकिन वो उसे भी इग्नोर करके चला जाता है। सनी और फिरोज अनीस के दोस्त स्केच मांझा के जरिए लकड़ावाला से मिलता है, जो उनके नकली नोट की क्वालिटी से इंप्रेस होकर उन्हें दो करोड़ के नकली नोट का ऑर्डर देता है। माइकल गहलोत को उसकी अश्लील फोटो भेजकर ब्लैकमेल कर उसकी हेल्प करने को कहता है। यासीर चाचा को पता चल जाता है कि सनी नकली नोट छाप रहा है। सनी उनको मनाने के लिए एक कैफे लेकर जाता है। नकली नोट की क्वालिटी देख चाचा भी इंप्रेस होकर उनको ज्वाइन कर लेते हैं। नकली नोट छापने के लिए उन्हें अच्छे कागज और नई मशीनों की जरूरत होती है, इसलिए वो दोनों रतनलाल से एक नया लोन ले लेते हैं। सनी और फिरोज को रेस्ट्रिक्टेड पेपर खरीदने का कोई तरीका नहीं मिलता, तो वो दोनों अनीस की हेल्प से कुछ बंदों के साथ मिलकर एक कागज की फैक्ट्री में चोरी करने जाते हैं और गार्ड्स को पकड़कर फैक्ट्री में से वो रिस्ट्रिक्टेड कागज चुरा लेते हैं, जिसके बाद वो जल्दी ही लकड़ावाला का ऑर्डर तैयार कर देते हैं। इसके बाद उनका बिजनेस चल पड़ता है और रतन लाल का सारा कर्जा ब्याज के साथ चुकाकर वो क्रांति प्रेस को बचा लेते हैं। सनी अनन्या के साथ महंगे रेस्टोरेंट में डिनर करने जाता है, जहां उसे पता चलता है अनन्या शादी करने वाली है। सनी नकली नोट से पेमेंट कर वहां से निकल जाता है, जिसके बाद डिनर करने आई मेघा को चेंज में वही नकली नोट मिलता है जिसे वो पहचान लेती है। फाइनली माइकल को उसकी मेहनत और ब्लैकमेलिंग का फल मिलता है और गहलोत उसे खुद की टास्क फोर्स असाइन करता है। मेघा अपनी कलीग के साथ सनी के नोट को चेक कर शॉक हो जाती है, वो इतना परफेक्ट होता है। माइकल अपनी फोर्स के साथ सीसीएफएआरटी नाम से नया डिपार्टमेंट बनाता है और सभी ऑफिसर्स को मंसूर के बिजनेस और उससे जुड़े लोगों के बारे में ब्रीफ किया जाता है। एनआईए मेघा के नकली नोट वाले मैटर पर कोई अपडेट नहीं देता है, जिससे मेघा फ्रस्ट्रेट हो जाती है। लकड़ावाला सनी और फिरोज की एक बड़े ऑर्डर के लिए गुजरात के एमएलए केसरी भाई से मीटिंग कराता है, जो उनसे 20 करोड़ का ऑर्डर गुजरात पहुंचाने की डील करता है। माइकल जाली नोटों से दो फोन खरीदता है, एक वो अपने कलीग शेखर को देता है और दूसरा फोन अपने बेटे व्योम को बर्थडे पर गिफ्ट करता है। माइकल अपनी डिवोर्स बीवी रेखा से अपने बेटे व्योम को लेकर झगड़ा करता है। फिरोज एक बुजुर्ग आदमी के नाम पर एमकेजी पब्लिकेशन नाम की कंपनी रजिस्टर्ड कराता है। इसके बाद कुछ इंटरव्यू करा के एक लड़की को रिसेप्शनिस्ट बनाकर बिठा देता है। मेघा सीसीएफएआरटी डिपार्टमेंट ज्वाइन करती है और माइकल को सनी वाला नोट दिखा उस एरिया के आसपास वाले प्रिंटिंग प्रेस में रेड मारने को कहती है। माइकल के मना करने पर वो खुद स्टैंप मारकर परमिशन लेटर लेकर लोकल पुलिस के पास रेड का ऑर्डर लेकर जाती है। मेघा ऑफिसर के साथ सारे प्रेस पर रेड मारते हुए आखिर में क्रांति प्रेस पहुंचती है, जहां सनी और फिरोज एमएलए का 20 करोड़ छाप रहे होते हैं। मेघा यासिर को फोर्स कर प्रेस ओपन करा अंदर घुसाती है। सनी का भांडा फूटने ही वाला होता है, तभी माइकल को उसके फेक ऑर्डर का पता चल जाता है और वो मेघा को फोन कर जल्द से जल्द वापस बुलाता है। मेघा के जाने के बाद सनी के नाना प्रेस में बहुत सारे नोट के साथ सनी को पकड़ लेते हैं।
सनी को लगता है अब वो गया, लेकिन वो देखता है उसके नाना को भूलने की बीमारी है और वो फिर से बच जाता है। अगले दिन मेघा स्पीच रटकर इस्तीफा देने जाती है, लेकिन माइकल उसे माफ कर देता है। सनी और फिरोज ट्रक में एमएलए की 20 करोड़ की डिलीवरी करने जाते हैं। बॉर्डर पर उन्हें पुलिस रोकती है, लेकिन वो रिश्वत देकर वहां से निकलकर डिलीवरी पूरी करते हैं। सनी और फिरोज वापस क्रांति प्रेस आते हैं। नानू को उनके नकली नोट वाले बिजनेस के बारे में पता चल चुका होता है। नानू उन दोनों को वहां से भगा देते हैं। गहलोत फाइनली मेघा की स्कैनिंग मशीन धनरक्षक को लॉन्च करा देता है। यासीर चाचा सनी से कैफे में मिलते हैं और उससे रोज नाना से माफी मांगने को कहते हैं। सनी बताता है उसे नाना को चीट करने का दुख है, पर उसे उसके नकली नोट छापने का कोई गिल्ट नहीं हो रहा है। माइकल की बीवी मेघा उसको डाइवोर्स पेपर भेजती है, जिसके बाद वो उसके न्यू बॉयफ्रेंड अर्जुन को धमका कर मेघा के पेरेंट्स से मेघा को मनाने को कहता है। सनी के नाना अचानक से गायब हो जाते हैं। सनी पुलिस में उनके मिसिंग होने की रिपोर्ट लिखाने जाता है। पुलिस के इमीडिएट एक्शन न लेने पर सनी उन पर भड़क कर खुद को फिरोज के साथ लॉकअप में बंद करा लेता है। नकली नोट पहचानने के लिए धनरक्षक चिप सब बैंक दुकानों और सॉफ्टवेयर के थ्रू मोबाइल तक पहुंचा दिया जाता है। यासिर चाचा उन दोनों को लॉकअप से छुड़ाकर बताते हैं कि नाना पास की गली में भटकते मिल गए हैं। वो दोनों नानू से मिलते हैं। नानू को नकली नोट वाली बात याद नहीं होती है। सनी नानू की बीमारी के चलते डॉक्टर से मिलता है, जो इन्हें एक बड़े डॉक्टर से नाना की सर्जरी कराने को कहती है। शेखर मेघा को बताता है माइकल के शराबी बनने का जिम्मेदार मंसूर है। माइकल के उसके रास्ते का कांटा बनने के बाद मंसूर ने पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से उसके ऊपर तेरह केस लगवाकर सस्पेंड करा दिया था। धनरक्षक वाली चिप सारी कैश मशीनों में काम करना शुरू कर देती है और इंडिया में जगह जगह नकली नोट पकड़े जाते हैं। इससे मंसूर समझ जाता है ये सब माइकल का किया धरा है। एमएलए केसरी भाई मंसूर को सनी का नकली नोट दिखाता है, जिसे मशीन डिटेक्ट नहीं कर पाती है, जिसके बाद मंसूर के आदमी उसके कहने पर तुरंत सनी और फिरोज को उठा लेते हैं। मंसूर सनी को उसके साथ काम करने की डील देता है। सनी कहता है उसने ये काम छोड़ दिया है, जिसके बाद वो सनी को उसकी फैमिली को मारने की धमकी देकर उसके साथ डील फाइनल कर लेता है। मंसूर के आदमी सनी और फिरोज को वापस घर छोड़ देते हैं। फिरोज सनी को रियलाइज कराता है कि वो ये नाना के लिए नहीं बल्कि अपना आर्ट लोगों को दिखाने के लिए कर रहा है। सनी और फिरोज मंसूर के फॉरेन कंट्री वाले हेडक्वार्टर जाते हैं, जहां मंसूर उन्हें नोट छापने में इस्तेमाल होने वाली सारी जरूरी चीजें प्रोवाइड कराता है। सनी 2000 के नोट का डिजाइन कॉपी करता है और फिरोज जल्दी से जल्दी उन एडवांस प्रिंटर्स को समझने की कोशिश करता है। बहुत ज्यादा मेहनत के बाद वो मुश्किल काम को कर दिखाते हैं और 2000 का जाली नोट बनकर तैयार हो जाता है। मंसूर दोनों से इम्प्रेस होकर उन्हें खास आदमी बिलाल और जीतू काका से मिलाता है, जो डिस्ट्रीब्यूशन और बाकी काम देखते हैं। मंसूर सनी से कंफर्म कर अपने 2000 के नोट मार्केट में उतारने को कह देता है। माइकल अपने तलाक के लिए डाइवोर्स लॉयर से अपॉइंटमेंट लेता है। फैमिली मैन वाले चेल्लम सर माइकल को कॉल कर इंफॉर्मेशन देते हैं कि बिलाल बांग्लादेश में है। सनी और फिरोज वापस क्रांति प्रेस आते हैं।
यासिर चाचा सनी से उसके नए पार्टनर के बारे में पूछते हैं, पर सनी बात घुमा देता है। डॉक्टर अगले दिन सनी और चाचा को हॉस्पिटल बुलाकर बताती है, डॉक्टर सर्जरी के लिए राजी हो गया है। नानू की सर्जरी में हेल्प के लिए सनी मंसूर को थैंक यू बोलता है। माइकल बिलाल को पकड़ने के लिए गहलोत से फॉरेन मिशन की परमिशन मांगने के लिए फोन करता है। गहलोत ऑफिशियली उसकी हेल्प करने से मना कर देता है, जिसके बाद माइकल श्रीकांत तिवारी यानी फैमिली मैन के मनोज बाजपेयी को फोन करके हेल्प मांगता है। श्रीकांत की हेल्प से माइकल बांग्लादेशी इंटेलिजेंस के साथ मिलकर बिलाल के लिए जाल बिछाकर उसे अरेस्ट कर लेता है। सायरा नाम की लेडी मंसूर से बिलाल के रिप्लेसमेंट की बात करने आती है, तब हमें पता चलता है मंसूर लीडर नहीं है, उसका बॉस कोई और है। बिलाल को टॉर्चर करने के बाद माइकल को बिलाल से 2000 के फेक नोट मिलते हैं, जो इतने परफेक्ट होते हैं कि मेघा भी फर्क नहीं बता पाती है। मंसूर नानू की सर्जरी का हाल चाल पूछने के बहाने सनी से मिलने आता है। मंसूर सनी को पार्टनरशिप का ऑफर देकर माइकल की टीम की इंफॉर्मेशन निकालने को कहता है। यासिर चाचा सनी को मंसूर से दूर रहने को कहते हैं, लेकिन सनी किसी की भी बात सुनने को राजी नहीं होता है। सनी में ऐसा चेंज देख यासिर चाचा उसका बिजनेस छोड़ देते हैं। माइकल हॉस्पिटल में बिलाल से आर्टिस्ट के बारे में पता लगा लेता है और बिलाल से उसके इन्फॉर्मर की हेल्प से मंसूर की इंफॉर्मेशन देने को कहता है। सनी जमाल की हेल्प से गवर्नमेंट असाइन फोर्स सीसीएफएआरटी टीम के लोगों का पता लगाता है। सनी कैफे में मेघा से मिलकर उससे दोस्ती कर लेता है और उसको फ्लैट ढूंढने में हेल्प करने लगता है। सनी मेघा को एक फ्लैट दिखाता है जब मेघा फ्लैट देखने में बिजी होती है। वो मेघा के फोन से कॉल करने के बहाने उसके फोन का रिमोट एक्सेस लेकर ट्रैकर लगा देता है। सनी मंसूर को बताता है फोर्स में अब उसका एक इन्फॉर्मर है जिससे उन्हें सारी खबर मिलती रहेंगी। पार्टनरशिप पर बात करने पर मंसूर सनी से पंद्रह परसेंट की डील डन करता है। बिलाल अपने खबरी से मिले मैसेज को डिकोड कर माइकल को बताता है बारह हजार करोड़ बर्मा के रास्ते मंसूर इंडिया लाने वाला है। मेघा और सनी डेट पर जाते हैं जहां अनन्या उनकी डेट स्पॉइल करने आ जाती है, लेकिन मेघा उसको जेलस फील कराकर भगा देती है। माइकल बिलाल की हेल्प से शिपमेंट अंदर आने वाली सारी लोकेशन पर अपनी टीम की हेल्प से सिक्योरिटी बढ़ा देता है, क्योंकि माइकल की टीम में सनी की खबरी मेघा है और मंसूर की टीम में बिलाल का खबरी है, इसलिए दोनों को एक दूसरे का प्लान पहले ही पता चल रहा था। मंसूर अपने पुराने नकली नोटों के कंसाइनमेंट का यूज कर फोर्स को गुमराह कर देता है और अपना सारा पैसा टार्जन हाउस के रास्ते लाने का प्लान बनाता है। सनी और फिरोज एक रशियन कैप्टन से उसकी जंग लगी शिप खरीद कर उस पर बारह हजार करोड़ लाद कर इंडिया के लिए निकल जाते हैं। माइकल के चालाक दिमाग के चलते पुलिस अलंग पर सिक्योरिटी बढ़ा देती है, जिसके चलते सनी को कैप्टन का आइडिया यूज कर सारा पैसा मुंबई में तट के पास पानी में छोड़ना पड़ता है। सनी उस भंगार शिप को मुंबई बीच पर छोड़ देता है, जिससे माइकल अपनी फोर्स के साथ वहां पहुंच जाता है। इसका फायदा उठा सनी और फिरोज पानी से सेफली अपना कंटेनर निकाल लेते हैं। फाइनली मंसूर का बारह हजार करोड़ इंडिया में एंटर कर जाता है। सनी और फिरोज नोटों पर गुलाटियां मारते फिरते हैं। सनी और फिरोज इतना ज्यादा कमाने के बाद अपनी सारी जरूरतें पूरी करते हैं, जैसे आलीशान फ्लैट, बड़ा ऑफिस, बड़ी गाड़ी, और वो उन क्लब्स में पार्टी करते हैं जहां उन्हें घुसने भी नहीं दिया जाता था। गहलोत मीडिया में इंटरव्यू देता है। मीडिया उससे नकली नोट के मास्टरमाइंड को पकड़ने के बारे में सवाल करती है। गहलोत जांच का बहाना बना अपनी जान छुड़ा लेता है। माइकल और मेघा गहलोत से मिल उसे इन्फॉर्म करते हैं कि बारह हजार करोड़ रुपए के जाली नोट इंडिया में आ चुके हैं और ये नोट मशीन से भी नहीं पकड़े जा सकते, इनका पता जलाकर चल सकता है। लाल नोट यानी नकली नोट।
सनी नानू की क्रांति पत्रिका को ऑनलाइन रजिस्टर करा देता है, जिससे नानू काफ़ी खुश हो जाते हैं। गहलोत माइकल को जल्दी से जल्दी नकली नोट के कंसाइनमेंट को पकड़ने की वार्निंग देता है। अगले दिन माइकल कोर्ट डाइवोर्स केस की हियरिंग पर जाता है, जहाँ रेखा की वकील उसकी और उसके वकील की धज्जियाँ उड़ा देती है। सनी मेघा के घर उससे मिलने जाता है, जहाँ मेघा उसे अपना करेंसी कलेक्शन दिखाती है और डिफरेंट टाइप के फ़ेमस फ़ेमस नकली नोट छापने वाले आर्टिस्ट के बारे में बताती है और फ़िलहाल सुपर नोट छापने वाला आर्टिस्ट उसका फेवरेट है। बारह हज़ार करोड़ काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है तो ये अमाउंट मार्केट में लाने में सनी को काफ़ी टाइम लगता है। मंसूर उसे कॉल कर जल्दी से जल्दी सारा नोट मार्केट में लाने को कहता है। हर आर्टिस्ट अपनी आर्ट पर अपनी पहचान ज़रूर छोड़ता है। मेघा सुपर नोट में सनी का एस का निशान ढूंढकर पता लगाती है कि केसरी भाई से मिला सैंडविच नोट और ये सुपर नोट एक ही बंदे ने बनाए हैं। माइकल केसरी भाई से आर्टिस्ट की इंफॉर्मेशन लेने जाता है, लेकिन वो हेल्प करने के बदले अपने ऊपर से सारे केसेस हटाने की मांग करता है। माइकल प्रेस में 12000 करोड़ की इंफॉर्मेशन लीक करा देता है, जिससे गहलोत पर दबाव बनता है और वो माइकल को कॉल करता है। माइकल के कहने पर गहलोत केसरी भाई से बात कर केसेस हटाने के लिए मान जाता है। माइकल के कहने पर केसरी भाई आर्टिस्ट के साथ 100 करोड़ की डील के लिए फ़ोन करता है। सनी को उस पर शक होता है, केसरी भाई उसे डील के लिए 24 घंटे का टाइम देता है। रेखा माइकल को डाइवोर्स देने के लिए मनाने की कोशिश करती है। मंसूर इंडिया आता है और उसके कहने पर उसका आदमी खबरी को ढूंढ निकालता है, जिसके बाद मंसूर सनी और फिरोज के सामने उस खबरी को गोली मार देता है, जिससे वो दोनों काफ़ी डर जाते हैं। मंसूर पैसा मार्केट में उतारने के लिए सनी पर प्रेशर डालता है, जिसके चलते ना चाहते हुए भी सनी केसरी भाई से डील के लिए मान जाता है। अगली सुबह फिरोज सनी को बताता है कि डिलीवरी की लोकेशन एक मॉल में है। फिरोज को सनी से पता चलता है उसने मेघा के प्यार में पड़कर फ़ोन से ट्रैकर निकाल दिया था, जिसके बाद वो सनी पर काफ़ी गुस्सा करता है। माइकल का फाइनली उसकी बीवी से डाइवोर्स हो जाता है। सनी नानू के साथ डिनर करने जाता है और उनके साथ डिनर पर अच्छा टाइम स्पेंड करता है। नानू उसे बताते हैं उन्हें सपना आता है कि उन्होंने सनी को कोई गलत काम करते हुए पकड़ लिया है। माइकल आर्टिस्ट को पकड़ने के लिए अपनी फील्डिंग बैठा देता है। सनी और फिरोज पार्किंग में अलग अलग जगह गाड़ी खड़ी करके केसरी की व्हाइट फॉर्चूनर का इंतज़ार करते हैं। माइकल व्हाइट फॉर्चूनर कार में एक बंदे के साथ मेघा को भेज देता है। सनी डील करने के लिए फॉर्चूनर के पास जाता है, जहाँ वो मेघा को देख समझ जाता है ये एक ट्रैप है और वो कार लेकर भागने लगता है। ऑफिसर्स उसका पीछा करते हैं। सनी पार्किंग में उनसे बचकर गाड़ी चेंज कर लेता है। सनी और फिरोज एक फेक आइडेंटिटी के साथ क्लीनिंग सर्विस वाली गाड़ी लेकर निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन माइकल उनको रोककर उनकी आईडी चेक करता है। वो बचकर निकलने वाले होते हैं, तभी एक ऑफिसर माइकल को बताता है उन्होंने कार चेंज कर ली है, जिससे पहले माइकल कोई एक्शन लेता वो गाड़ी लेकर वहाँ से निकल जाते हैं। पुलिस उनका पीछा करती है और वो बचने के लिए सारा पैसा रोड पर उड़ाकर भाग जाते हैं। ये इंसिडेंट मीडिया के लिए हेडलाइन बन जाता है। इसका फ़ायदा उठाकर माइकल गहलोत की हेल्प से मंसूर का सारा कच्चा चिट्ठा मीडिया को सौंप देता है, जिससे वो मेन टारगेट बन जाए और कोई भी कंट्री उसको सपोर्ट ना करे। मंसूर मीडिया में अपनी न्यूज़ देख बौखला जाता है और जल्दी से जल्दी अपने बंदों को सनी और फिरोज को ढूँढने का ऑर्डर देता है। पुलिस को उनके बारे में पता है या नहीं ये जानने के लिए सनी मेघा से मिलने जाता है, जिससे उसे पता चलता है पुलिस अभी उनके बारे में नहीं जानती है।
सनी जमाल को फ़ोन करता है, वो उसे एक घंटे बाद सेफ़ हाउस लाने को कहता है। सायरा मंसूर को बताती है, हाई कमान ने उससे पल्ला झाड़ लिया है, अब अपनी सेफ्टी का वो खुद जिम्मेदार है। जमाल मंसूर को कॉल कर सनी के बारे में बताता है, मंसूर उसे सनी को ठिकाने लगाने का ऑर्डर देता है। जमाल और जीतू काका सनी और फिरोज को सेफ़ हाउस ले जाने के बहाने मारने का प्लान बनाते हैं। लेकिन सनी इस सिचुएशन के लिए पहले ही रेडी था। उसने लाइव लोकेशन ऑन कर अनीस को उसके बंदों के साथ बुला लिया था, जिनकी हेल्प से वो वहाँ से बच निकलते हैं। सनी को यासिर चाचा का कॉल आता है कि नानू क्रांति प्रेस में जलकर मारे गए हैं, जो आग मंसूर ने लगवाई थी। सनी ज़बरदस्ती फिरोज को अंडरग्राउंड होने के लिए ट्रेन से दूसरे शहर भेज देता है, जिसके बाद वो सीधे अपने नानू की मौत का बदला लेने पैसों वाले गोडाउन जाता है, जहाँ वो जमाल और बाकी आदमियों को एक एक कर जान से मार देता है। सनी उसके बाद जीतू काका को मारकर उसके फ़ोन से मंसूर को वीडियो कॉल लगाकर उसके सामने ही सारा पैसा जला देता है, जिससे मंसूर गुस्से में सनी को मारने की धमकी देता है। इसके बाद हम देखते हैं सीसीएफएआरटी ऑफ़िस में सॉफ्टवेयर माइकल के डिस्क्रिप्शन और सनी की धुंधली फ़ोटो से आर्टिस्ट की तस्वीर कंप्लीट कर रहा होता है, जहाँ एक तरफ़ सनी मंसूर से उसके नानू की मौत का बदला लेने के लिए गुस्से से भरा हुआ है। फिरोज ट्रेन में अपने दोस्त सनी का इंतज़ार कर रहा है। वही मंसूर भी सब कुछ खत्म होने के सदमे में है। माइकल अपनी बीवी और बच्चे के चले जाने के गम में उदास है। सीरीज़ को season 2 के लिए ओपन एंडिंग के साथ छोड़ दिया जाता है। बदले और दुख भरी फीलिंग्स के साथ farzi season वन का एंड होता है। इसी तरह के एक्सप्लेनेशन के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।